Question number 17 में आपके पास showing cost and profit per 1000 bricks दे रखा है, यानी कि आपको 1000 ब्रिक्स कितने में बनी ये फाइंड आउट करना है। मटेरियल में कोयला है आपका इकतीस हज़ार पाँच सौ का, रॉयल्टी है पाँच हज़ार पाँच सौ पचास की, स्टोर्स है पंद्रह हज़ार के। तो इन तीनों का हम क्या कर लेंगे, टोटल बन जाएँगे, आपका मटेरियल बन जाएगा। लेबर में डायरेक्ट लेबर है और ब्रिक्स मेकिंग लेबर है पचास हज़ार, तो पैंसठ हज़ार रुपये हो गया। लेकिन अभी हमें ये नहीं पता इसकी आउटपुट कितनी है, ठीक है, आउटपुट हम बाद में निकालेंगे ताकि हमारी पर यूनिट निकल आए। ओवरहेड कहता है क्या करना है, वर्क कॉस्ट जो बनेगी वो 25% बननी चाहिए प्राइम कॉस्ट की। तो जो प्राइम कॉस्ट का टोटल अभी तक का होगा उसका 25% हम कर देंगे, आपकी वर्क कॉस्ट निकल आएगी। ऑफिस ओवरहेड जो बने वो 10% हो वर्क कॉस्ट का, मतलब जो अभी अभी आंसर आया है उसका 10% बात कर रहा है। ये जो नीचे प्रोडक्शन पर मंथ दे रखी है वो कितनी दे रखी है, चौहत्तर लाख रुपए दे रखी है। अब इस चौहत्तर लाख को जैसे मुझे छोटा करके क्वेश्चन चलना है, सेवेंटी फोर लाख आपका दे रखा है, ठीक है, और वो कहता है कि आपकी जो एक ब्रिक्स है वो वन थाउजेंड ब्रिक्स है, तो इससे मेरा काम चल जाएगा। सेवेंटी फोर हंड्रेड लिखे, seventy four hundred million M डाल देंगे कि भाई इतनी ब्रिक्स आपकी तैयार हो रही है, सेवेंटी फोर हंड्रेड, ताकि छोटा क्वेश्चन हो जाए। अब ये यहाँ पर जो है ये बहुत ध्यान में रखना है कि सेल्स पर मंथ इतने की हुई है सत्ताईस पॉइंट पचास और उसका रेट सत्तर लाख रुपए ब्रिक्स है। ओपनिंग स्टॉक आपका दो लाख ब्रिक्स है। इकतीस जनवरी का क्लोजिंग आपका छः लाख ब्रिक्स है। इस तीनों को ही पकड़कर हमारे पास आउटपुट निकलेगी कि वो एक हज़ार ब्रिक्स कितने में रेडी हुई है और उसकी पर यूनिट कॉस्ट कितनी आती है। कहता है you have to assume that stock was valued at the same rate per one thousand bricks as the production for January two thousand fourteen. Question से समझ आएगा। ये यहाँ पर सेवेंटी फोर हंड्रेड एम कैसे आया मैंने बता दिया, मिनी ब्रिक्स बनकर तैयार होगी ना सेवेंटी फोर हंड्रेड में। अब देखो आपके पास मटेरियल इकतीस हज़ार पाँच सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ, पंद्रह हज़ार, टोटल किया बावन हज़ार पचास रुपये आ गया। इस बावन हज़ार पचास को कितने से डिवाइड करूँ मैं, सेवेंटी फोर हंड्रेड से, आपका सेवन पॉइंट ज़ीरो थ्री आ गया। लेबर ले ली पैंसठ हज़ार की बनी, सेवेंटी फोर हंड्रेड से डिवाइड किया एट पॉइंट सेवन नाइन आया, आपके पास प्राइम कॉस्ट आ गई। फिर वो क्या कह रहा था कि जो वर्क ओवरहेड हो वो पच्चीस परसेंट हो प्राइम कॉस्ट का, यानी कि एक लाख सत्रह हज़ार पचास का पच्चीस परसेंट आपके पास आ गया उनतीस हज़ार छः सौ बासठ रुपये, दो सौ बासठ रुपये।
दो सौ बासठ।
इन सबको वही सेवेंटी फोर हंड्रेड से डिवाइडेशन चल रही है अभी, वर्क कॉस्ट आ गई। फिर कह रहा ऑफिस ओवरहेड जो बने वो दस परसेंट हो वर्क कॉस्ट का, यानी कि एक लाख छियालीस हज़ार तीन सौ बारह का दस परसेंट चौदह हज़ार छः सौ इकतीस रुपये। सेवेंटी फोर हंड्रेड से डिवाइड किया, ये यहाँ पर मैंने क्लोज कर दिया क्योंकि इसके बाद मुझे स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट जैसा अलग से बनाना है। अब देखो ओपनिंग स्टॉक कितने का था बताओ मुझे, Opening stock two lakh rupees का था और टू लाख करके हम नहीं करेंगे, हम इसको हज़ार से डिवाइड करके चलेंगे। तो कितना रह गया हमारा? टू हंड्रेड मिनी ब्रिक्स रह गई हमारी। टू हंड्रेड एम लिख दिया, ठीक है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितनी थी वो ऊपर, output seventy four hundred bricks, total हुआ सेवेंटी सिक्स हंड्रेड। अमाउंट अभी बताऊंगी, पहले ये समझा दूँ। ये वैसे इस वाली बुक में तो यहाँ किया हुआ है और वी के वाली पब्लिकेशन में ये वर्किंग नोट में बनता है इतना वाला, तो साथ के साथ ही कर देना आप। लेस क्लोजिंग, क्लोजिंग कितना था? छः लाख रुपए, हज़ार से डिवाइड करके छः सौ आ गया। मतलब अब जितना भी कैलकुलेशन है वो सात हज़ार मिनी ब्रिक्स के ऊपर तैयार हो रहा है आपका। अब देखते हैं कैसे क्या हुआ। आपने दो सौ रुपये को आपके पास पर यूनिट नहीं दे रखा, तो हम कितना मानेंगे, वही जो अभी तक निकला हुआ है twenty one point seven five. आपका कितना आ गया? चार हज़ार तीन सौ पचास रुपये। Seventy four hundred mini bricks की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितने में तैयार होती, ऊपर लिखा हुआ है एक लाख साठ हज़ार नौ सौ तरतालीस रुपये में, ठीक है। यानी कि opening plus production minus closing. Closing छः सौ को फिर से six twenty one point seven five से इंटू किया, तेरह हज़ार पचास रुपये आ गया। ये अभी आपके पास कॉस्ट ऑफ ब्रिक सोल्ड निकल आई है। अब आपके पास सेलिंग प्राइस निकालना है, कितने का सेल प्राइस था? सेल प्राइस दे रखा है sales per month twenty seven point fifty seventy lakh bricks. आपने क्या करना है, सेवेंटी लाख तो वो आएगा नहीं, सात हज़ार ही रह जाएगा क्योंकि हज़ार से डिवाइड करके ट्वेंटी सेवन पॉइंट फिफ्टी को सात हज़ार से इंटू कर दिया, आपका एक लाख बानवे हज़ार पाँच सौ रुपये आ जाएगा। और इसमें से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन माइनस कर देंगे तो आपका प्रॉफिट निकल आएगा, ठीक है। अब यानी कि ये सात हज़ार के ऊपर बेस चल रहा है। करना एक मिनट ज़रा, forty point two five seven को डिवाइड करो ज़रा, चौबीस वो सेवेंटी फोर हंड्रेड से डिवाइड करना, मेरे ख्याल से सेवेंटी फोर हंड्रेड से देखना ज़रा कितना आ रहा है, forty point two point five seven को।
पॉइंट आएगा यहाँ।